So hello बच्चा लोग, welcome back. और आज के सेशन में हम लोग जो डिस्कस करने वाले हैं that is your Communication System. हम लोग इसके सारे फॉर्मुलेस को, कॉन्सेप्ट को रिवाइज करेंगे। एट द एंड हम लोग कुछ Previous Year Questions भी करेंगे जो कि आपके कॉन्फिडेंस को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। ठीक है, यहाँ पे जो हम लोग सब टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं वो आपके सामने यहाँ लिखा हुआ है। इसमें जो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट दो टॉपिक है that is your Amplitude Modulation and your Propagation modes for EM waves. इस पे आपको सबसे ज़्यादा न्यूमेरिकल बनता है। इसके अलावा यहाँ पे जितने भी कॉन्सेप्ट है वो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है in the form of assertion reason. ठीक है, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक्स को कवर कर रखा है already. For example EM waves हो गया, मॉडर्न फिजिक्स हो गया, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ऑल्टरनेटिंग करंट, और सभी आपको एक PLAYLIST में है, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। सभी वीडियो के नीचे आपको एक फ्री पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा, तो आप ज़रूर से जाके उनको देखिए, कहीं आपने कोई पॉइंट मिस तो नहीं किया है। ठीक है, तो चलिए आइए हम लोग इसको शुरू करते हैं। Communication Systems यानी कि इस सेशन का भी फ्री पीडीएफ नोट आपको नीचे मिलेगा, लेकिन आप इस वीडियो को पूरा सुने क्योंकि यहाँ पे टर्म्स बहुत सारे हैं, उनको सुन के समझना ज़रूरी है एज कंपेयर टू नोट्स के। ठीक है, तो चलिए यहाँ पे आपको तीन इंपॉर्टेंट टर्म्स होता है, right. One is your transmitter, दूसरा आपका होता है चैनल, और तीसरा आपका होता है रिसीवर। ठीक है, सो ट्रांसमीटर में बेसिकली हम लोग अपना इंफॉर्मेशन को इनपुट देते हैं and that can be in the form of text, voice and video. फिर यहाँ से आपको चैनल के थ्रू रिसीवर तक हमारा इंफॉर्मेशन पहुंचता है। ये चैनल आपको वायर फॉर्म में हो सकता है, वायरलेस फॉर्म में हो सकता है, या फिर फाइबर ऑप्टिक्स के फॉर्म में हो सकता है। ठीक है, और रिसीवर के बाद ये हम आपको फाइनली रिसिपिएंट तक पहुंचता है सेम फॉर्मेट में। ठीक है, अब इस ट्रांसमीटर में भी आपको दो से तीन चीज़ें होती है। फॉर एग्जांपल इसके अंदर आपको होता है ट्रांसड्यूसर, मॉड्यूलेटर, इवन एंटीना भी। अब ट्रांसड्यूसर बेसिकली क्या करता है, वो एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को दूसरे फॉर्म ऑफ एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये जो आपका इंफॉर्मेशन है, फॉर एग्जांपल वॉइस, तो वॉइस को ट्रांसड्यूसर जो है वो एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल में पहले कन्वर्ट करता है और वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल आपको फिर जाता है थ्रू चैनल और फिर रिसीवर के पास ये पहुंचता है। ठीक है, तो आपका यहाँ पे जो माइक हो जाता है वो बेसिकली एक ट्रांसड्यूसर हो गया। ठीक है, जब रिसीवर के पास ये सिग्नल पहुंचता है, ठीक है, बाय the way modulator हम लोग आगे जाके पढ़ेंगे। ठीक, रिसीवर में जब ये सिग्नल पहुंचता है तो यहाँ पे भी आपको एक ट्रांसड्यूसर होना ज़रूरी है जो कि उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को दोबारा से अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करे। हमें वॉइस ऑडियो सुनाई देता है, हमें सिग्नल सुनाई नहीं देता है। ठीक है, तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल से हमें कोई लेना देना नहीं है। तो ट्रांसड्यूसर उस इलेक्ट्रिकल सिग्नल को दोबारा से साउंड में, ऑडियो में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, और यहाँ पे आपको एक डीमॉड्यूलेटर भी होता है। तो ये डीमॉड्यूलेटर क्या होता है, मॉड्यूलेटर क्या होता है, वो हम आगे जाके देखेंगे, राइट। अच्छा, आगे बढ़ते हैं, then comes more three terms, noise, attenuation and amplification. तो जब चैनल के थ्रू हमारा इंफॉर्मेशन इलेक्ट्रिकल सिग्नल पास कर रहा होता है, so there are some unwanted signals which basically disturbs the transmission. ठीक है, कहने का क्या मतलब है, ये आपका चैनल हो गया, this is your input electrical signal. Channel में एंटर करने से पहले आपका इलेक्ट्रिकल सिग्नल का जो वेवफॉर्म है, मान लीजिए ऐसा है, हालांकि इतना सिंपल होता नहीं, लेकिन मान लीजिए ऐसा है, तो चैनल से पास होने के बाद ये हल्का सा डिस्टॉर्ट हो जाएगा due to the noise interference, right. तो आपका रिसीवर में एक Noise फिल्टर भी होता है जो कि इस सिग्नल को, इस सिग्नल में से Noise को एलिमिनेट कर देगा। ठीक है, Attenuation का क्या मतलब है, जब आपका सिग्नल इतना लंबा लंबा सफ़र तय करता है थ्रू दी चैनल, चाहे वो आपका वायर हो वायरलेस हो, right, so during transmission there is always some energy losses, so that is called your attenuation. यहाँ पे आप डायग्राम के थ्रू समझ सकते हैं, चैनल में एंटर करने से पहले आपका जो एम्पलीट्यूड है वो अच्छा खासा था, लेकिन चैनल में से निकलने के बाद आपका एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा डिक्रीज कर गया है, और इतना लो एम्पलीट्यूड यानी कि लो इंटेंसिटी का सिग्नल को ये रिसीवर बहुत स्ट्रांगली डिटेक्ट नहीं कर पाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं, इस रिसीवर में आपको एक एम्पलीफायर भी फिर हम लोग लगा देते हैं। तो आप देख सकते हैं इस सिग्नल को अगर हम लोगों ने एम्पलीफायर से पास कराया है, इसका एम्पलीट्यूड दोबारा से बढ़ गया। सो एम्पलीफायर बेसिकली Amplification करता है, राइट, इंटेंसिटी को बढ़ा देता है। बढ़िया है। तो ये तीन आपका इंपॉर्टेंट और भी टर्म्स हो गया। फिर अपना आता है range and repeater. Range and repeater. So range का क्या मतलब होता है? रेंज का मतलब होता है largest distance, largest distance between the transmitter and the receiver, right, यानी कि सोर्स एंड डेस्टिनेशन, सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा कितना लंबा डिस्टेंस हो सकता है ताकि हमारा जो सिग्नल पहुंचे रिसीवर तक वो सफिशिएंट सिग्नल स्ट्रेंथ के साथ पहुंचे। ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं रेंज। बढ़िया है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि मानिए हमें ए पॉइंट से बी पॉइंट तक अपने सिग्नल को भेजना है और वो डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, हम लोग बीच में Repeater लगा देते हैं। आप ये देख सकते हैं, ये आपका एक एंटीना हो गया, इसको हम लोग Repeater बोल रहे हैं। Repeater के अंदर क्या-क्या आपको बेसिक एलिमेंट्स हो सकता है वो इस डॉटेड डब्बे के अंदर आपको दिखाया जा रहा है। तो Repeater के अंदर आपको एक रिसीवर होगा, फिर एक एम्पलीफायर, फिर एक ट्रांसमीटर। तो क्या होगा, ये आपका सोर्स है, यहाँ से आपको सिग्नल निकल रहा है, Repeater उसको रिसीव करता है, दोबारा से एम्पलीफाई करता है, उसके स्ट्रेंथ को और बढ़ा देता है, और ट्रांसमीटर फिर उसको ट्रांसमिट कर देता है। फिर ये और ट्रैवल किया, फिर इसका एनर्जी कम हो रहा है, कम हो रहा है, कम हो रहा है, फिर Repeater उसको पकड़ लिया, फिर Repeater इसको रिसीव किया, एम्पलीफाई किया और फिर रीट्रांसमिट कर दिया, एंड फाइनली ये डेस्टिनेशन तक पहुंच गया।
ठीक है, so that is your range and repeater. बढ़िया है। अब अपना आता है bandwidth of signals and transmission medium. ठीक है, तो आपका जो भी सिग्नल है उसका एक फ्रीक्वेंसी रेंज होता है। फॉर एग्जांपल स्पीच सिग्नल हम लोग जब बात करते हैं तो उसका जो फ्रीक्वेंसी रेंज है that is from 300 hertz to 3100 hertz. ये सब डेटा आपको एनसीईआरटी बुक से लिया गया है। ठीक है, तो Bandwidth का मतलब होता है difference between the upper and the lower. 3100 minus 300, this is your 2800 hertz. So this is the bandwidth of speech signal, right. Music signal basically आपको 20 हर्ट्ज से लेकर 20 किलो हर्ट्ज तक हो जाएगा ऑडिबल फ्रीक्वेंसी रेंज। तो यहाँ पे आपको Bandwidth अप्रॉक्सीमेटली इतना ही हो जाएगा, राइट। 20,000 में से माइनस ट्वेंटी करोगे तो क्या होगा, सेम ही बचेगा लगभग। वीडियो सिग्नल का Bandwidth आपको इतना होता है एंड टीवी सिग्नल का this much, right. Then comes your operating frequency of channel, right. हमने जो अभी देखा था कि तीन टाइप का हमने चैनल देखा था, wire, wireless and optical fibre. तो वायर चैनल का एग्जांपल आपको हो जाता है कोएक्सियल केबल। यहाँ पे जो आपको फ्रीक्वेंसी रेंज होता है वो इतना है। फ्री स्पेस का यानी कि वायरलेस medium का इतना फ्रीक्वेंसी रेंज, और सबसे ज़्यादा फ्रीक्वेंसी जो रेंज होता है वो आपको होता है ऑप्टिकल फाइबर का, हाई फ्रीक्वेंसी होता है ten to the power twelve hertz से लेके ten to the power fifteen hertz तक, राइट। ये आपको एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इसके ऊपर आपको पहले भी एक सवाल आ चुका है previous year. Number of channels, total bandwidth of the channel upon bandwidth needed per channel. तो आप इस फॉर्मूले को जरूर से अपने नोटबुक में लिख के रखें, आपको एंड में सवाल भी दिखाया जाएगा जो इस फॉर्मूले पे डायरेक्ट आपको बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं transmission of EM waves through space. ठीक है, यहां से अपना और भी काम की चीजें अब स्टार्ट हो रही है। तो अपने पास इंफॉर्मेशन है, ये अपना ट्रांसमीटर है। ट्रांसमीटर के अंदर आपको दुनिया भर की चीज़ें हो सकती है, transducer, modulator and so on. आपको फाइनली यहाँ से हमारा इलेक्ट्रिकल सिग्नल ट्रांसमिट हो रहा है, बढ़िया है। अब ये जो एंटीना है, इस एंटीना का लेंथ के ऊपर भी हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है और कितना, अ, जो आपका ये सिग्नल वो ट्रांसमिट कर रहा है उसका पावर रेडिएटेड क्या है, पावर रेडिएटेड क्या है। ये जो पावर रेडिएटेड होता है this is proportional to length of antenna upon wavelength of this signal whole square. ठीक है, और ये जो एंटीना का लेंथ होता है ऐसा ऑब्जर्व किया गया है for optimum power transmission of signal this size of antenna should be comparable to the wavelength of the signal. Minimum size क्या होना चाहिए, तो लैम्डा बाई फोर। भैया लैम्डा बाई फोर से तो ज़्यादा या उसके बराबर होना चाहिए। इसके ऊपर भी आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पहले पूछा जा चुका है। ठीक है, अच्छा है। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, इन दोनों फॉर्मूले से हम लोग एक चीज़ कंक्लूड कर सकते हैं कि हमारा जो ये इलेक्ट्रिकल सिग्नल होना चाहिए उसका फ्रीक्वेंसी हाई होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो आपका वेवलेंथ कम होगा, और अगर आपका वेवलेंथ कम होगा तो आपका एंटीना का साइज जो है वो एक प्रैक्टिकल साइज होगा, राइट। 200-300 मीटर साइज का एंटीना चलता है, लेकिन 10 किलोमीटर साइज का अगर आपको एंटीना लगाना पड़े सो that is impractical. तो आपका अगर फ्रीक्वेंसी हाई होगा तो वेवलेंथ छोटा होगा, साइज आपको प्रैक्टिकल होगा। एट द सेम टाइम अगर आपका फ्रीक्वेंसी हाई होता है, आपका वेवलेंथ छोटा होगा, तो आपका पावर रेडिएटेड भी ज़्यादा होगा, ज़्यादा पावर का आपका जो सिग्नल है वो ट्रांसमिट होगा, तो ज़्यादा अच्छे से दूर तक ये ट्रैवल करेगा, ठीक है। तो ये भी दो आपका एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपने देखा अभी अभी, ठीक है। अब ये जो Propagation होता है इसका आपको तीन मोड है। One is your ground waves, second is your sky wave, तीसरा नेक्स्ट पेज में आप देखोगे कॉल्ड योर स्पेस वेव। तो स्पेस वेव पे ही आपका न्यूमेरिकल बनता है, है हालांकि इन दोनों को भी हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो ये अपना बेसिकली अर्थ है, ये अपना अर्थ का कर्वेचर है, this is your antenna. So ground wave, ground wave basically uses the propagation of surface wave. Propagation is called your surface wave. तो ये जो वेव है ना वो आपका अर्थ के सरफेस पे ग्लाइड करता हुआ इसके कर्वेचर के अलोंग मूव कर सकता है, ठीक है। डिटेल मैकेनिज्म क्या है वो यहाँ पे हम लोग नहीं जा रहे हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये जो आपको सिग्नल स्ट्रेंथ होता है ना वो बहुत जल्दी डीके कर जाता है। It is attenuated due to absorption of energy by earth surface, ठीक है। So this is all about your ground wave. यहाँ पे हम लोग बहुत दूर तक ट्रांसमिट नहीं कर पाते हैं। Then comes your sky wave. अगर आपको लॉन्ग डिस्टेंस Propagation करना है देन स्काई वेव को इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे बेसिकली हम लोग प्रॉपर्टी यूज करते हैं reflection from your ionosphere, right. This is your earth, और आप जैसे जैसे ऊपर जाते हो आपको आइनोस्फीयर मिलता है from the height range of 65 to 400 kilometres, ठीक है। तो अगर आपका फ्रीक्वेंसी 3 से लेके 30 मेगाहर्ट्ज के रेंज में है, बीच में है, तो वो जो आपको सिग्नल है वो रिफ्लेक्ट होके रिसीवर तक पहुंच सकता है, ठीक है। तो ये जो आपका आइनोस्फीयर होता है बेसिकली ऊपर से जो आपका सन से रेडिएशन आ रहा है उसको एब्जॉर्ब करके वहां के गैस मॉलिक्यूल्स आयोनाइज हो जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो आपको रिफ्लेक्शन का प्रॉपर्टी है that is similar to your total internal reflection. तो किसी गिवन एंगल ऑफ इंसिडेंस के लिए आपको कुछ रेज रिफ्लेक्ट बैक हो जाएंगे, लेकिन अगर आपका ये फ्रीक्वेंसी 30 मेगाहर्ट्ज से ज़्यादा है तब ये इसको पेनिट्रेट कर जाएगा, राइट। तो वैसे सिग्नल्स को फिर हम लोग सीधे कहाँ भेज सकते हैं, सैटेलाइट को भेज सकते हैं। सैटेलाइट उसको रिसीव करेगा और फिर दोबारा से रिट्रांसमिट कर देगा अलग अलग डेस्टिनेशन पे, ठीक है। अच्छा, तो वही अपना third wave which is your space wave. अगर आपका फ्रीक्वेंसी 40 मेगाहर्ट्ज से भी ज़्यादा है देन हम लोग लाइन ऑफ साइट Propagation का इस्तेमाल करते हैं, राइट। सुनने में अजीब लग रहा है, लाइन ऑफ साइट का सिंपल फंडा क्या होता है कि मान लीजिए ये आपका एक ट्रांसमीटर है, ये आपका रिसीवर है, राइट। तो इनके लाइन में इन दोनों को ज्वाइन करने वाला जो स्ट्रेट लाइन है इनके बीच में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन नहीं होना चाहिए। कोई बिल्डिंग बीच में आ जाएगी तो आपको ये सिग्नल ब्लॉक हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा, right. So line of sight must be clear for transmission and receiver antenna, बढ़िया है। अब इस पे आपको न्यूमेरिकल बनता है। मान लीजिए ये आपका एक ट्रांसमीटर एंटीना है, तो हमसे ये पूछ सकता है कि इसका रेंज क्या होगा, यानी कि आप यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करेंगे tangent to the earth surface, so this D T is going to be the range of your transmitter. और ये डी टी को सॉल्व करना कोई मुश्किल बात नहीं है, आपके सामने ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है, so, so this D T is equal to hypotenuse square minus this R square का अंडर रूट। आप इसको सॉल्व करेंगे, ये आपको निकल के आने वाला है under root two H T R, जहां पे ये हमको अजम्पशन लेना है which is a sensible assumption. ये जो रेडियस ऑफ अर्थ होगा that is going to be much much more than H T as well as your H R. ठीक है, तो डी टी का फॉर्मूला ये हो जाएगा और डी आर का फॉर्मूला ये हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है maximum line of sight distance, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक का आपको डिस्टेंस कितना है, this is your D T plus D R, इसको आप जोड़ देंगे। बढ़िया है, ओके। अब अपना आता है problems in transmission of base band frequency. पहले तो बेस बैंड फ्रीक्वेंसी कोई नया टर्म नहीं है, ये आप जानते हैं। This is your message signal, आपका जो इंफॉर्मेशन है ये है वो बेस बैंड सिग्नल। ठीक है, अब जनरली आपका जो बेस बैंड सिग्नल होता है वो एक लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल होता है, और हमने कुछ ही देर पहले देखा था कि अगर आपका फ्रीक्वेंसी लो रहा, अगर आपका फ्रीक्वेंसी लो होगा तो आपका जो एंटीना का साइज है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आपका फ्रीक्वेंसी 20 किलो हर्ट्ज है, देन ये जो आपका लैम्डा है this becomes your 15 kilometre. अब 15 किलोमीटर का एंटीना तो आप नहीं खड़ा कर सकते हो, बात समझ में आ रहा है? So that becomes your impractical. Radiation power, अगर आपका फ्रीक्वेंसी कम है इसका मतलब आपका वेवलेंथ हाई है, और अगर वेवलेंथ हाई है तो पावर रेडिएशन भी कम होगा, ये भी हमको अनएक्सेप्टेबल है। तीसरा प्रॉब्लम है mixing of signals, mixing of signals, right. For example if several voice channels are broadcasted at same time तो वो आपको मिक्स कर जाएंगे, क्योंकि आपको सभी वॉइस का फ्रीक्वेंसी लगभग आजू बाजू में होगा। ठीक है, तो रिसीवर डिस्टिंग्विश कैसे करेगा फिर उस चीज़ को, राइट? तो इसका जो सोल्यूशन क्या है, solution by using communication at high frequency, communication at high frequencies and allotting a band of frequency to each message signal. तो ये जो पहला वाला सोल्यूशन है कम्युनिकेशन एट हाई फ्रीक्वेंसीज, तो हाई फ्रीक्वेंसी को इस्तेमाल करने से आपका वेवलेंथ भी कम हो गया, एंटीना का साइज आपको प्रैक्टिकल हो गया, पावर रेडिएशन भी आपको ज़्यादा हो गया, and allotting a band of frequencies to each message signal. तो हर मैसेज सिग्नल को एक बैंड ऑफ फ्रीक्वेंसी एलोकेट कर दिया जाता है, राइट, कि आप भैया इतने ही रेंज में ऑपरेट करो ताकि मिक्सिंग नहीं हो किसी चैनल का।
बात समझ में आ रहा है, राइट? बढ़िया है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये हमको समझ में आया कि why do we need a high frequency transmission. अब ये कैसे किया जाता है? सो बेसिकली हम लोग इस बेस बैंड फ्रीक्वेंसी को सुपर इंपोज कर देते हैं एक कैरियर फ्रीक्वेंसी, एक कैरियर वेव के साथ, और उस कैरियर वेव का फ्रीक्वेंसी हम लोग हाई सेलेक्ट करते हैं, हाई सेलेक्ट करते हैं, राइट। सो ये वही बात हो गया कि आपको अगर मैंने बोला है कि you have to travel 100 kilometres, तो आप पैदल नहीं चलोगे, you won't walk, because if you start to walk आपका एनर्जी बहुत जल्दी लूज हो जाएगा। सो बेसिकली आप एक कार के अंदर जाके बैठ जाओगे, कार आपको 100 किलोमीटर ईजिली ले, लेके चला जाएगा। So car here is your carrier wave, right, and आप उसके अंदर जाके बैठ गए। कैरियर वेव बेसिकली इस बेस बैंड सिग्नल को अपने साथ लेके जाता है, उसको हेल्प करता है ट्रैवल कराने में, because carrier wave has high frequency, high power. ठीक है, अच्छा, तो यही चीज यहां पे आपको अब दिखाया जा रहा है। सो इस, इस प्रोसेस को बोलते हैं modulation of base band signals and carrier wave. इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं modulation, superposition of base band with carrier wave, right. इस बेस बैंड फ्रीक्वेंसी को, इस बेस बैंड सिग्नल को मॉड्यूलेटिंग सिग्नल भी कहते हैं। ये सब टर्म्स नाम समझिए और याद कर लीजिए। इस बेस बैंड सिग्नल को, हमारे ओरिजिनल इंफॉर्मेशन सिग्नल को मॉड्यूलेटिंग सिग्नल भी कहते हैं, ठीक है। और अपना जो कैरियर वेव होगा वो एक हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल होगा। बढ़िया है। तो अब आप ध्यान से देखिए, हमारा जो अब ट्रांसमीटर है ना, हमने सबसे शुरुआत में, में दिखाया था कि ट्रांसमीटर में बेसिकली आपको एक मॉड्यूलेटर भी होता है। सो अब आप इस मॉड्यूलेटर में अपना बेस बैंड सिग्नल को इनपुट दोगे, एट द सेम टाइम आप अपने कैरियर सिग्नल को भी इनपुट दोगे जो कि हाई फ्रीक्वेंसी का है। मॉड्यूलेटर इन दोनों को सुपर इंपोज कर देता है और ट्रांसमीटर फिर इसको ट्रांसमिट करता है। रिसीवर इसको रिसीव कर लेता है और रिसीवर के बाद होता है डीमॉड्यूलेटर, और डीमॉड्यूलेटर इन दोनों को दोबारा से सेपरेट कर देता है, बेस बैंड सिग्नल को अलग और करियर सिग्नल को अलग, क्योंकि हमें बेस बैंड सिग्नल चाहिए ना, यही मेरा ओरिजिनल इंफॉर्मेशन है। सो करियर सिग्नल कुछ नहीं, इसका सिर्फ इस्तेमाल किया जा रहा है। करियर सिग्नल इस बेस बैंड सिग्नल को एक जगह से दूसरे जगह में ट्रैवल कराने के लिए यूज हो रहा होता है। बढ़िया है। अच्छा, अब ये करियर सिग्नल भी आपका दो वैरायटी का होता है। One is your sinusoidal signal and the next one is your pulsating signal. हमको इस साइनोसॉइडल सिग्नल को ही पढ़ना है। अब इसका इक्वेशन आप कुछ ऐसे लिख सकते हो, AC sine omega C T plus phi C. AC क्या है भैया? तो एसी है आपका amplitude of carrier signal, omega C is your frequency of carrier signal and phi C और initial phase of a carrier signal. ठीक है। अच्छा, सो, अब क्या होने वाला है, हमने करियर, हमने कैरियर वेव को बेस बैंड सिग्नल के साथ मिक्स कर दिया, राइट। बेस बैंड सिग्नल जो है, baseband signal basically control करता है एसी, ओमेगा सी या फाई सी को। नाउ डिपेंडिंग, डिपेंडिंग अपॉन वो कब किसको कंट्रोल कर रहा है, right, it is controlled by modulating signal, यानी कि बेस बैंड सिग्नल। तो मॉड्यूलेटिंग सिग्नल किसको कंट्रोल कर रहा है उसके अकॉर्डिंगली नाम डिफाइन किया जाता है। अगर वो एम्पलीट्यूड को कंट्रोल कर रहा है तो Amplitude Modulation, फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल कर रहा है तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, और अगर फेज को कंट्रोल कर रहा है तो फेज मॉड्यूलेशन। ठीक है, हमें Amplitude Modulation को ही समझना है, पढ़ना है, इसके सारे फॉर्मूलेस को समझ के रट लेना है। ठीक है, Amplitude Modulation में क्या होता है, amplitude of carrier wave is varied according to modulating signal. इसका डायग्राम भी आपको अंत में दिखाया जाएगा, आपको सब कुछ समझ में, में भी आ जाएगा। पहले इसका इक्वेशंस को देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ तक हमने बात समझ लिया है कि हम लोग कैरियर सिग्नल को मिक्स करने वाले हैं मॉड्यूलेटिंग सिग्नल के साथ, और Amplitude Modulation ही हम लोग समझने वाले हैं, यानी कि एम्पलीट्यूड वेरी करेगा अकॉर्डिंग टू मॉड्यूलेटिंग सिग्नल। बढ़िया है, तो ये अपना हो गया एएम मॉड्यूलेटर। एएम मॉड्यूलेटर में हमने दो इनपुट दिया है, one is your modulating signal, तो ये हमारा इक्वेशन है AM sine omega M T. AM क्या है sir? Amplitude of modulating signal, omega M frequency of modulating signal, and this is your carrier signal. हमारा जो ओमेगा सी होता है ना, ये बहुत बड़ा होता है ओमेगा एम के कंपैरिजन में, यही तो हमारा, अ, रिक्वायरमेंट है। ठीक है, इन दोनों में से पास करने के बाद जो हमारा रिजल्टेंट इक्वेशन आने वाला है, this is this one, very important. इस इक्वेशन को स्टार मार्क कर लो, इसको आप याद कर लो, रट लो, क्योंकि इस इक्वेशन पे बेस सवाल पूछता है। ठीक है, यहाँ पे क्या है, AC plus A M sine omega M T bracket close sine omega C T. ये जो पूरा टर्म है ना, ये आपको बेसिकली हो जाएगा amplitude of your A M wave, A M waves. ठीक है, ये जो आपका Amplitude Modulation सिग्नल है, ये उसका एम्पलीट्यूड हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं ना, ये एम्पलीट्यूड आपको कांस्टेंट तो है नहीं, यहाँ पे टाइम का फैक्टर है, यानी कि टाइम के साथ चेंज कर रहा है। और इसका एम्पलीट्यूड को कौन कंट्रोल कर रहा है, तो ओमेगा एम को। इसका एम्पलीट्यूड किस तरीके से वेरी करेगा, ओमेगा एम के तरीके से। और ओमेगा एम क्या है, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल का frequency. So we can say that amplitude varies as per modulating signal. ठीक है, अब यहाँ पे आप नेक्स्ट स्टेप क्या करो, आप यहाँ पे एसी को कॉमन खींच लो, तो यहाँ पे आपको मिलेगा A M by A C. इस A M by A C को भी एक नाम दिया गया है, वेरी इंपॉर्टेंट, स्टार मार्क याद कर लीजिए, Modulation Index नाम है इसका mu A M by A C. ठीक है, अब आप इसको म्यू से रिप्लेस करो, आप यहाँ पे ब्रैकेट्स को खोलो, आपको यहाँ पे साइन ए साइन बी का टर्म दिखेगा। साइन ए साइन बी को आप cos A plus B and cos A minus B के टर्म में लिख सकते हो यूजिंग मैथमेटिक्स। आपको मिलेगा फाइनल इक्वेशन ये वाला।
इस फाइनल इक्वेशन से भी आपको न्यूमेरिकल बनता है। बेसिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं इस एएम वेव का तीन फ्रीक्वेंसी आपको अब दिख रहा है, एक ओमेगा सी, एक omega C minus omega M and omega C plus omega M, right. Omega C आपको हो जाएगा कैरियर वेव का फ्रीक्वेंसी, इसको हम लोग कहते हैं लोअर साइड फ्रीक्वेंसी और इसको हम लोग कहते हैं upper side frequency. So this can be drawn like this. ये आपको स्पेक्ट्रम ग्राफ कहलाता है। आप इसमें देख सकते हैं ये आपका हो गया omega C, this is your upper side frequency, this is your lower side frequency, ठीक है। यहाँ पे Bandwidth क्या होगा, अपर माइनस लोअर। आप जब इसको ऐसा करेंगे तो Bandwidth का फॉर्मूला बनता है two omega M, right. Generally आपको सवाल में जब Bandwidth पूछता है तो हर्ट्स में ऑप्शन दिया होता है, यानी कि आप उसको टू एफ एम भी बोल सकते हैं, frequency of modulating signal, so two F M, ठीक है। याद कर लीजिए, ध्यान रख लीजिए, और तीन फ्रीक्वेंसी के फॉर्मुलेस को यानी कि टर्म्स को भी ध्यान रखिए, omega C, omega C minus omega M and omega C plus omega M. बढ़िया है, बढ़िया है। अब ये अपना हो गया Last slide इस टॉपिक का। इसके बाद देखेंगे हम लोग Previous Year Questions, ठीक है। यहाँ आप ध्यान से देखिए, ये भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट है। ये हो गया आपका मॉड्यूलेटिंग सिग्नल और इसका फ्रीक्वेंसी आप देख सकते हैं कम है। ये अपना है कैरियर सिग्नल, इसका फ्रीक्वेंसी आप देख सकते हैं ज़्यादा है, ठीक है। इन दोनों को जब आपने सुपर इम्पोज किया है तो ये आपको रिजल्टेंट ग्राफ दिखता है, वेव फॉर्म बेसिकली आपको यहाँ पे दिखता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जिस तरीके से इसका एम्पलीट्यूड वेरी कर रहा है, this envelope is, this envelope is exactly like this, like this, यानी कि ये जो अपना रिजल्टेंट वेव है इसमें हमारे ओरिजिनल मॉड्यूलेटिंग सिग्नल का सारा इंफॉर्मेशन है, सारा इंफॉर्मेशन है। तो जब ये आपको पहुंचता है रिसीवर के पास, वहां डीमॉड्यूलेटर इसमें से मॉड्यूलेटिंग सिग्नल को एक्सट्रैक्ट कर लेता है। अब आप यहाँ पे देखिए आपका जो मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है वो आपको होता है ए एम प्लस ए सी, और आपको ये कोई नया चीज़ नहीं है। आप यहाँ पे देखिए बेसिकली ये पूरा टर्म मैक्सिमम कब होगा, जब साइन ओमेगा टी वन होगा, और अगर ये वन हो गया तो ए सी प्लस ए एम, और मिनिमम कब होगा, जब sine omega t minus one होगा, यानी कि ए सी माइनस ए एम। तो वही चीज़ तो है कि भैया maximum amplitude is A M plus A C and minimum amplitude is A C minus A M, ठीक है। अब ये अपना फॉर्मूला था Modulation Index का, ए एम अपॉन ए सी। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन पहले दो तीन बार पूछा जा चुका है। आप ए एम को क्या लिख सकते हो, A M minus A maximum minus A minimum. आप चाहो तो यहाँ पे क्रॉस चेक कर लो, upon A maximum plus A minimum. So you must remember this as well, ठीक है। तो चलिए एंटर करते हैं हम लोग Previous Year Questions में। जनरली पांच क्वेश्चन डिस्कस करते थे, लेकिन आई कुडंट रेजिस्ट, सात क्वेश्चन यहाँ पे आपके सामने हैं। ये आपका पहला सवाल है, इसका सोल्यूशन नेक्स्ट पेज में होगा। आप चाहो तो वीडियो को यहीं पे पॉज करो, खुद से सॉल्व करो और फिर जाके इसको देख लो। ठीक है, सवाल में हमसे कहता है an amplitude modulated wave is represented by expression this much. The minimum and maximum amplitudes of the amplitude modulated wave are respectively. So basically हमसे AM plus AC and AC minus AM पूछ रहा है। ठीक है, अब इसको करने का बेस्ट तरीका क्या होगा, ये इक्वेशन को आप यहाँ पे दोबारा से लिख लिए हैं। सो भैया हमने देखा था ना कि साइन ओमेगा सी टी को छोड़ दो, यानी कि इस वाले पूरे टर्म को छोड़ दो, तो ये टर्म बेसिकली आपको होता है एम्पलीट्यूड। अब ये मैक्सिमम कब होगा, जब आपको कॉस वाली टर्म वन होगी, यानी कि five into one plus point six eight. और मिनिमम कब होगा, जब कॉस वाली टर्म माइनस वन हो जाएगा, तो five into one minus point six two volt, option number C, right. बढ़िया है। तो जो हमने सीखा है उसको अब अप्लाई करना है यहाँ पे, उसको अब अप्लाई करना है यहाँ पे। Question number two, in a communication system operating at a wavelength hundred nanometer, sorry eight hundred nanometer, only one percent of source frequency is available as signal bandwidth. Signal bandwidth. The number of channels accommodated for transmitting TV signal of bandwidth six megahertz are. ठीक है, ये आपको दो हज़ार उन्नीस का, उन्नीस का क्वेश्चन है। ठीक है, अब आप यहां पे ध्यान से देखिए, हमें कह रहा है only one percent of source frequency is available for signal bandwidth. So what is that one percent? ये हो जाएगा। सो नंबर ऑफ चैनल्स क्या होगा, this frequency upon, upon TV signal का जो बैंडविड्थ है, ठीक है, बैंडविड्थ पर चैनल, तो वो आ गया डिनोमिनेटर में, and this is your total bandwidth, this much divide किया, this is your number of channels. तो ये फॉर्मूला आपको शुरुआत में कहा गया था, इसको याद कर लीजिए, उसका एग्जाम्पल आपको यहाँ पे दिखा दिया गया है। ऐसा कोई भी सवाल आता है तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। बढ़िया है। ये आपका थर्ड क्वेश्चन है, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है। The physical sizes of the transmitter and receiver antenna in a communication system are independent of carrier and modulation frequency, inversely related है। कैसे रिलेटेड है, ठीक है, तो इसका जो आपको सिंपल सा आंसर होने वाला है कि वो आपको इनवर्सली रिलेटेड होता है to the carrier frequency, right. हमारा एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड, हमारा मॉड्यूलेटेड अगर कोई वेव है, हमारा अगर मॉड्यूलेटेड वेव है, तो हमको पता है कि कैरियर वेव का फ्रीक्वेंसी जो होता है वही आपको चीज़ों को डोमिनेट करेगा, ठीक है। अच्छा, अब साइज ऑफ एंटीना जो होता है that is basically related to wavelength, यानी कि inversely related to frequency, right. तो इनवर्सली रिलेटेड तो है फ्रीक्वेंसी का, लेकिन किसका फ्रीक्वेंसी, कैरियर का या मॉड्यूलेटिंग का? तो भैया कैरियर का, क्योंकि कैरियर का फ्रीक्वेंसी ही चीज़ों को डिसाइड कर रहा होता है, मैक्सिमम है, बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है वो, राइट। बढ़िया है।
To double the coverage range of TV transmission tower, right, double the coverage range of TV transmission tower, its height should be multiplied by what? तो हमको पता है कि ट्रांसमीटर का जो रेंज होता है that is this much. तो अगर आपको इसको डबल करना है तो आपको, uh, its height should be multiplied by what? तो height should be 4 times. Height जो है वो रूट के अंदर में है ना, हाइट 4 गुना होगा, हाइट आपको 4 टाइम्स होगा, तभी तो 2 बाहर आएगा और आपको रेंज डबल हो जाएगा। बढ़िया, ऑप्शन नंबर सी इज सही आंसर। चलिए question number 5, In a line of sight radio communication, a distance of about 50 kilometer is kept between the transmitter and receiving antennas, right? तो ये 50 किलोमीटर आपको basically dt plus dr है। If the height of the receiving antenna is 70 meter, then the minimum height of the transmitting antenna should be how much? तो डायरेक्ट आपको फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, आपको यहाँ पे सब कुछ दे रखा है, आपको सिर्फ यहाँ पे HT को निकालना है, डेटा को सब्स्टिट्यूट कीजिए, HT को सॉल्व कीजिए। बढ़िया है। चलिए question number 6, A 100 volt carrier wave is made to vary between 160 volt and 40 volt by a modulating signal. What is the modulation index? So आपको 160 volt क्या है? मैक्सिमम एम्पलीट्यूड। 40 क्या है? मिनिमम एम्पलीट्यूड। आपसे पूछ रहा है modulation index, direct formula based question है। म्यू का फॉर्मूला होता है A max minus A minimum upon A max plus A minimum. Data को पुट कीजिए, आंसर ये पॉइंट से खत्म, राइट। चलिए okay, this is also very good question. An amplitude modulated signal is plotted below. ठीक है, अब ये सब वही बच्चा सॉल्व कर सकता है जिसने ग्राफ को भी फील कर लिया है अच्छे से। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये आपको एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड सिग्नल है, तो ये 10 वोल्ट आपको हो गया ना मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, 8 क्या हो जाएगा मिनिमम एम्पलीट्यूड, राइट। 100 माइक्रोसेकेंड क्या है, आप ध्यान से देखिए तो 100 माइक्रोसेकेंड बेसिकली टाइम पीरियड हो जाएगा इस वाले प्रोफाइल का, और ये वाला जो प्रोफाइल है, ये वाला जो आपका प्रोफाइल होता है, ये बेसिकली मॉड्यूलेटिंग सिग्नल का प्रोफाइल है। तो कहीं ना कहीं आप ये समझ रहे हैं कि 100 microsecond is the time period of modulating signal and 8 microsecond is the time period of carrier signal, carrier signal, right. हमको बताना इसमें से कौन सा इक्वेशन सही है, सही है। तो आपके पास AC plus AM होता है मैक्सिमम, AC minus AM होता है मिनिमम। यहां से हमने AC और AM को सॉल्व कर लिया और हमको time period of, uh, carrier and modulating पता है, उससे हमने ओमेगा सी और ओमेगा एम निकाल लिया। ठीक है, अब जो आपका इक्वेशन होता है उसका आपको एक, अ, फॉर्मेट याद होना चाहिए, A C plus A M sine omega M T bracket close multiplied by sine omega C T. आप इन चारों डेटास को यहाँ पे सब्सटीट्यूट कीजिए, आपको ऑप्शन नंबर सी दिख जाएगा, राइट। 2019 का ये एक और बेहतरीन Previous Year Questions हो गया। ठीक है, सो आई होप आपको इस कॉन्फिडेंस, इस टॉपिक पे अब आपको कॉन्फिडेंस आ गया होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लोगों के साथ शेयर कीजिए and please like the video, right. चलिए, टेक केयर, बाय बाय।